हाय गाइस, इस वीडियो में मैं आपको इंट्रोड्यूस करूंगा Recursion. तो Recursion किसे बोलते हैं? ऐसे फंक्शंस को Recursion बोलते हैं जो खुद ही को कॉल करते हैं। तो इसको स्टार्ट करने के लिए पहले मैं आपको programming और मैथ्स में कनेक्शन कराऊंगा। तो जैसे देखिएगा, मैथ्स में भी फंक्शंस का कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा हुआ है। जैसे हम ऐसा बोलते थे f of x equal to x square. तो ये फंक्शन आप जावा में कैसे लिख सकते हैं? आपके पास दरिया है, आप ऐसे इनको जावा में भी फंक्शन ही कहा जाता है। पब्लिक स्टैटिक वॉइड फन नाम का एक फंक्शन लिख दीजिए जो इंट एक्स लेता है और रिटर्न करता है x into x. Of course you can do it. ठीक है, अब मैथ में भाई इसको यूज करना होता था तो कैसे करते थे? आप लिखते थे f of two, two square equal to four. Incidentally देखिए ध्यान से, जावा में भी फंक्शन ऐसी तो इन्वोक होता है मेन के अंदर। आप फन ऑफ टू कॉल करते हैं, टू कॉल होता है, वहां से फोर वापस आता है। मतलब जनरली आप जब कॉल करते हैं तो आप ऐसे लिखते हैं int I equal to fun of two. ठीक है, तो इससे क्या होता है, यहाँ पर टू पास हो गया, फिर वहाँ से फोर वापस आया। तो काफ़ी सिमिलर है। मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ कि programming लैंग्वेज में अलजबरा को एक्सप्रेस करने का टूल जो होता है उसे फंक्शन कहते हैं। ठीक है, तो एक और कंसेप्ट होता है मैथ्स के अंदर जो आपने पढ़ा हुआ है ग्यारहवीं बारहवीं में, जैसे बोलते थे प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन। उसका मैं एक बार जिक्र करना चाहता हूँ, आपको याद कराता हूँ ये क्या होता था। सवाल आता था ये प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन। इसमें ये करना होता था, आपको फॉर्मूला प्रूव करना होता था। लेटर से मैंने आपको कहा कि ये प्रूव करके दिखाइए sigma I equal to one to N I जो है वो n into n plus one by two के इक्वल है, ये फॉर्मूला प्रूव करके दिखाइए। तो पी एम आई में इसको ऐसे अटेम्प्ट करते थे, आप अज्यूम करते थे कि द फॉर्मूला इज ट्रू। आपका एक स्टेप होता था, let us assume, let us assume the formula is true, formula is true for, for n equal to k. कोई के वैल्यू के लिए आप मान लेते थे कि फॉर्मूला ट्रू है। ठीक है, फिर आप प्रूव करते थे, prove that formula holds true, holds true for n equal to k plus one. N equal to k के लिए मान लिया और n equal to k plus one के लिए आपसे प्रूव करके दिखा रहे थे कि भाई उसके लिए साबित हो गया। और फिर एक तीसरा काम करते थे, तो तीसरा काम क्या होता था, फिर आप n equal to one के लिए, n equal to one के लिए फॉर्मूला को ट्रू प्रूव करके दिखा देते थे, prove that formula holds true for n equal to one. ठीक है, n equal to k मानकर n equal to k plus one के लिए प्रूव कर दिया और फिर वन के लिए प्रूव कर दिया, तो इवेंचुअली वो फॉर्मूला सारे नेचुरल नंबर्स के लिए होल्ड करता था। क्यों, सोच के देखिए, n equal to k मानकर n equal to k plus one के लिए प्रूव कर दिया, k के लिए मानकर k plus one के लिए प्रूव कर दिया और वन के लिए प्रूव कर दिया, तो भाई सारे नेचुरल नंबर के लिए इसलिए होल्ड करेगा। वन के लिए प्रूव कर चुके हो, वन को यूज करके टू प्रूव कर लो, टू को यूज करके थ्री प्रूव कर लो, थ्री को यूज करके फोर प्रूव कर लो, ऐसे चलते चलते k को प्रूव कर लो, k को यूज करके k प्लस वन प्रूव कर लो, तो सारे नेचुरल नंबर के लिए होल्ड ट्रू कर जाएगा। अगर n इक्वल टू k को मानकर n equal to k plus one कर दिया आपने, और वन को प्रूव कर दिया तो सारे नेचुरल नंबर के लिए होल्ड हो जाएगा। वन को यूज़ करके टू, टू को यूज़ करके थ्री, थ्री को यूज़ करके four, so on and so forth. तो एक बार ये पी एम आई मैं आपको अच्छे से दोहराने के लिए ये वाला फॉर्मूला ट्रू प्रूव करके दिखाता हूँ। इसका हमारी कहानी से क्या वास्ता है वो मैं कनेक्ट करूंगा, आपको समझ में आएगा। देखिएगा, ये है आपको प्रूव करना कि भैया वन से लेकर एन तक का sum n into n plus one by two के बराबर होता है। To prove, this is to prove. तो assume, assume truth of formula for n equal to k. तो अगर आप ऐसा मान लोगे तो इंप्लाइज, अगर आपने ट्रू मान लिया उसको, तो i equal to one से k जो है वो k into k plus one by two हो जाएगा। ठीक है, आपने तो मान ही लिया था n equal to k के लिए। अब to prove for n equal to k plus one, आपको formula n equal to k plus one के लिए प्रूव करना है। मतलब आपको क्या प्रूव करना है, जो आपको ओरिजिनल फॉर्मूला था i equal to one से लेकर k प्लस वन के लिए आपको प्रूव करना है, जो आपको ओरिजिनल फॉर्मूला है उसके अंदर यहाँ k प्लस वन डाल दीजिए n की जगह, तो k plus one, k plus one plus one by two, n की जगह k प्लस वन डाला है तो ये बन गया k plus one k plus two by two. ये आपको प्रूव करना है। ये आपने अज्यूम किया है कि k तक का sigma k into k plus one by two होता है। आपको प्रूव करना है कि k प्लस वन तक का sigma k plus one into k plus two by two होगा। ठीक है जी, करके देखते हैं। अपनी आपकी एल एच एस उठाइए। अब जो आपको प्रूव करना है, ये जो प्रूव करना है इसमें आपकी L H S left hand side उठाइए। लेफ्ट हैंड साइड है आपकी sigma i equal to one से लेकर के प्लस वन तक आई। तो भाई मैं इसका ये यही तो होता है one plus two plus three plus so on and so forth. एक दिन के आएगा, फिर के प्लस वन आएगा। ये पहले वाला हिस्सा तो जाना पहचाना है, ये तो है sigma i equal to one से लेकर के, और के प्लस वन अलग बच गया। और सिग्मा ऑफ के तो आपके पास है आई इक्वल टू वन से लेकर के आई तो आपके पास है k into k plus one by two, वो यहाँ पर पुट कर दो। तो आपने जो अज्यूम किया था उसकी राइट हैंड साइड वाली वैल्यू इसकी जगह पुट कर दी, प्लस के प्लस वन। ठीक है, तो अब इसका एलसीएम ले लो, तो k into k plus one plus two into k plus one, k plus one को मैं कॉमन निकाल देता हूँ। ठीक है, अभी तक की कहानी, कहानी अब तक को अगर आप दोबारा देखेंगे, हमें प्रूव करना था भैया ये formula i equal to one से लेकर एन तक sigma of i n into n plus one by two होता है। तो हमने मान लिया कि formula n equal to k के लिए ट्रू है, तो सिग्मा ऑफ आई वन से लेकर के तक k into k plus one by two के लिए बराबर हो गया। अगर ये बात एन इक्वल टू के के लिए सच्ची है तो ये इस चीज़ को इंप्लाई करता है। फिर हमें n equal to k plus one के लिए फॉर्मूला प्रूव करना है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड में हो जाएगा सिग्मा आई वन से लेकर के प्लस वन तक, और यहाँ हो जाएगा एन की जगह के प्लस वन डाल दूँ तो के प्लस वन, और इस एन की जगह के प्लस वन डाल दूँ तो के प्लस वन प्लस वन। तो ये टोटल बन गया कि आपको प्रूव करना है sigma of I equal to one से लेकर k plus one is equal to k plus one into k plus two by two. अब एल एच एस उठा लिया हमने, ये वाला एल एच एस उठा लिया, वन से लेकर के प्लस वन तक का सम करना है ना, तो खोल लिया इसको one two three k k plus one. ये पहले वाला जो हिस्सा है वन से लेकर के तक का, ये तो sigma I equal to one से लेकर के है और के प्लस वन अलग। अब ये वाली चीज़ तो हमने अजम्पशन में माना है कि is equal to k into k plus one by two, मैंने पुट किया यहाँ पर, एलसीएम लिया तो ये आ गया k equal to one plus k plus one into k plus two by two, which is equal to, ये एल एच एस से चले थे और जो इवेंचुअली इस एल एच एस को हमने खोल खाल कर अजम्पशन को यूज़ करके जो रिड्यूस किया वो k plus one into k plus two by two हो गया, जो कि हमें प्रूव करना था। तो एक्चुअली हमने प्रूव कर दिया L H S equal to R H S. तो by using, by using formula from n equal to k stage we proved formula for n equal to k plus 1 stage. N equal to k plus 1 मानकर n equal to k plus 1 के लिए हम प्रूव कर पाने में कामयाब हो गए, ठीक है। लेकिन एक, एक बात रहती है, k के लिए मानकर k plus 1 के लिए तो आपने प्रूव कर दिया, अभी भी एक बात रहती है, n equal to 1 के लिए कौन प्रूव करेगा? तो for n equal to 1 L H S क्या बन जाएगी आपकी, sigma I equal to one से one I one, L H S तो आपकी वन हो गई। आर एच एस क्या बन जाएगी आपकी, आर एच एस होता था n into n plus one by two, और एन तो अब वन है, तो one into one plus one by two, one into two by two, वो भी वन, तो बराबर हो गया, तो एन इक्वल टू वन के लिए भी प्रूव हो गया। तो एन इक्वल टू वन के लिए मैंने प्रूव कर दिया, एन इक्वल टू के के लिए अज्यूम कर लिया, जिसको यूज करके n equal to k plus one के लिए भी प्रूव कर दिया। के को अज्यूम करके के प्लस वन के लिए प्रूव कर चुका हूँ, वन के लिए मैं प्रूव कर चुका हूँ, तो वन से टू, टू से थ्री सारे नेचुरल नंबर के लिए होल्ड ट्रू करेगा। For all natural numbers sigma I equal to one से n I will hold true n plus one by two, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पी एम आई का सवाल समझ में आ गया, हमारी कहानी से क्या वास्ता है इसका, ठीक है। तो देखिएगा एक सवाल मैं आपको एक सैम्पल सवाल देता हूँ। ये सैम्पल सवाल है print decreasing, ठीक है। करना क्या है आपको, तो इसके अंदर ये करना है ये print decreasing नाम का फंक्शन है, इसको एक नंबर एन पास करेंगे। इस फंक्शन का काम है कि इसको एन से लेकर वन तक की काउंटिंग प्रिंट करनी है। जैसे फाइव पास किया तो उसको five four three two one print करना है, ठीक है। तो देखिएगा मैं वही आइडिया अपना पीएमआई वाला आइडिया यहाँ पर लगाऊंगा। Print decreasing function is suppose to do what, अगर उसको फाइव पास कर दिया जाए तो it is suppose to print five four three two one. मैं ना अज्यूम करूंगा, पता है क्या अज्यूम करूंगा, बिना print decreasing में एक भी लाइन लिखे मैं विश्वास रखूंगा। ये है एक्सपेक्टेशन। पी डी फाइव से एक्सपेक्टेड है कि वो five four three two one print करेगा। बिना एक भी लाइन लिखे मैं ये फेथ रखूंगा, ये अज्यूम करूंगा कि पी डी ऑलरेडी चलना जानता है, पर फाइव के लिए नहीं, फाइव से छोटी वैल्यू के लिए। फोर के लिए कहूंगा तो वो आज ही फोर थ्री टू वन प्रिंट कर देगा। तो वो अभी विचित्र बात कर रहे हो सर, लाइन कोई लिखी नहीं, आप ऐसा अज्यूम कैसे कर सकते हो? हाँ, भरोसा तो रख, भरोसा रख, ठीक है। इसको जो मैं अभी, जो अभी मैं कर रहा हूँ इसको बोलते हैं high level thinking. High level thinking करते हैं Recursion की। Recursion में दो स्टेज होंगी, हाई लेवल थॉट फिर लो लेवल थॉट। तो हाई लेवल थिंकिंग के तीन स्टेप्स। पहला step, establish the expectation. Expectation क्या है? पी डी फाइव से एक्सपेक्टेड है कि वो five four three two one print कर दे। एस्टेब्लिश द फेथ, ये मान लो कि छोटी प्रॉब्लम के लिए चलता है, पी डी फोर आपका फोर थ्री टू वन प्रिंट कर देगा। Third stage, link expectation and faith. Expectation और फेथ का आपस में रिलेशन करा दें, ठीक है। आपने एस्टेब्लिश करी एक्सपेक्टेशन कि पी डी फाइव को five four three two one print करना है, फेथ अज्यूम किया पी डी फोर ऑलरेडी जानता है काम करना, सेम काम four three two one print कर देगा। क्या फेथ से एक्सपेक्टेशन रीच कर सकते हो? क्या एन इक्वल टू के से n equal to k plus one के लिए प्रूव कर सकते हो? अगर पी डी फोर अपना काम करना जानता है तो क्या तुम P D five which was your expectation को P D four which is your faith की टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकते हो? मैं कर सकता हूं। पी डी फाइव अगर पांच प्रिंट करके पी डी फोर को इन्वोक कर दे तो उसका काम हो जाएगा। कैसे? पी डी फाइव ने फाइव प्रिंट कर दिया, फिर पी डी फोर को कॉल कर दिया, पी डी फोर ने फोर थ्री टू वन कर दिया, तो इसको चाहिए था क्या? Five four three two one, five खुद कर दिया, पी डी फोर से फोर थ्री टू वन करा दिया, तो total five four three two one हो गया, ठीक है। हाई लेवल थिंकिंग की तीन स्टेज, क्या तीन स्टेज? एक्सपेक्टेशन जानिए अपने फंक्शन से। हमारे फंक्शन से ये उम्मीदें रखी जा रही हैं कि वो फाइव पास करने पर five four three two one print करेगा। फेथ एस्टेब्लिश करिए कि भैया छोटी वैल्यू के लिए चलता है, तो पी डी फोर पास किया तो फोर थ्री टू वन अपने आप प्रिंट हो जाएगा। कैसे प्रिंट हो जाएगा सोचना नहीं, दिमाग बंद रखना है। पी पी एम आई में बड़ा तुमने अजम्पशन स्टेज में कोई दिमाग लगाया था। लास्ट, एक्सपेक्टेशन और फेथ में संबंध। अगर पी डी फाइव को five four three two one चाहिए और P D four four three two one देता है तो कैसे P D five P D four से अपना काम कराए? तो P D five five print करने के बाद पी डी फोर को इन्वोक कर देगा तो काम हो जाएगा। अब इसको जनरलाइज कर लो, जनरलाइज करते हैं। हाई लेवल थिंकिंग ही चल रही है, वही हाई लेवल थॉट चल रहा है तुम्हारा। पी डी एन से क्या उम्मीदें हैं कि भाई n, n minus one, so and so forth, three two one तक काउंटिंग लास्ट तक देगा। Expectation, faith, P D n minus one पर क्या फेथ है कि भैया वो एन माइनस वन से लेकर वन तक की काउंटिंग तो लिख देगा। लिंक करो दोनों को, तो पी डी एन जनरलाइज किया बस उसको, एन प्रिंट करवा कर P D N minus one को इन्वोक कर दे, एन खुद प्रिंट कर दिया और P D N minus one ने एन माइनस वन से वन प्रिंट कर दिया, तो पी डी एन का सारा काम हो गया कि नहीं हो गया। हाई लेवल थिंकिंग से ये दो लाइनें निकल कर आई। इससे जाकर आप अपना पहला कोड लिखोगे। देखो ये मैं अपना कोड लिख रहा हूँ यहाँ पर, तो मैंने बोला system dot out dot print line, N print किया और दोबारा print decreasing of N minus one को इन्वोक कर दिया। ठीक है, ऑफ कोर्स मुझे मेन में काम करना चाहिए, मुझे स्कैनर बनाना चाहिए, उसके बाद मुझे इनपुट लेना चाहिए, उसके बाद मुझे print decreasing को इन्वोक करना चाहिए एन वैल्यू के साथ। ठीक है, अच्छा हाई लेवल थिंकिंग तो भैया हो गई, अब करेंगे low level thinking. Low level मतलब अब डेप्थ में सोचेंगे, मतलब उसकी डिटेलिंग करेंगे। ठीक है, तो मैं कोड यहाँ से कट करके लेके जाता हूँ और स्टैक बनाऊंगा। मेरा साथ दीजिएगा, हम स्टैक बनाएंगे। ये कोड है आपका। ठीक है, लेटेस्ट से मैं लाइन बाय लाइन चलाने वाला हूँ कोड को, तो मुझे आपके पूरे साथ की ज़रूरत है। लेटेस्ट ये वाली लाइन चली, सबसे पहले नीचे कौन आ जाएगा, मेन आ जाएगा सबसे नीचे, मेन वाला फंक्शन। ये वाली लाइन चली, स्कैनर बन गया। ये वाली लाइन चली, लेटेस्ट से यूज़र ने फाइव एंटर कर दिया। ये वाली लाइन चली तो आपका पीडी इन्वोक हो गया, पीडी फंक्शन इन्वोक हो गया। वैल्यू क्या पास हुई, फाइव, तो इसमें एन के अंदर फाइव रिसीव हुआ। पहले ये लाइन चलेगी, चली, ये कंसोल है आपकी, ये लाइन चली तो एन की वैल्यू कितनी है, फाइव, प्रिंट हो गया। अब ये इन्वोक हो गया। ठीक है, तो मैं ना यहाँ पर दो डॉट्स लगा दूंगा, मैं यहाँ पर क्योंकि ये तो बार बार आएगा तो मैं डॉट लगा दूंगा। जब पहली लाइन चली ये वाली, तो मैंने पहला डॉट लगाया जिससे एन की वैल्यू फाइव प्रिंट हुई। दूसरी लाइन चली तो दूसरा डॉट, जिससे दोबारा पीडी इन्वोक हो गया, तो इसके ऊपर इन्वोक होगा। जब फन फंक्शन गन फंक्शन को कॉल करता है, लेट अस से एक फन फंक्शन है जो अपने अंदर से गन फंक्शन को कॉल कर रहा है, तो स्टैक में क्या होता है, नीचे फन फंक्शन पड़ा होता है, ऊपर गन फंक्शन पड़ा होता है। जब गन से वापस आते हैं तो फन आगे चलता है। ठीक है, तो कॉमन बात है। ये अगर बात नहीं समझ में आ रही तो मैं थोड़ा सा एग्जांपल दे देता हूँ, देखिए ध्यान से। एक है ए फंक्शन, उसमें एक है लाइन वन, फिर बी को कॉल किया, फिर है एक लाइन टू, फिर है एक बी फ़ंक्शन, उसमें है लाइन थ्री, फिर सी को इन्वोक किया, फिर है लाइन फोर, फिर है एक सी फ़ंक्शन, उसमें है लाइन फाइव। तो भैया अगर ए कॉल हो सबसे पहले, ए सबसे पहले कॉल हो तो सबसे पहले लाइन वन चलेगी, फिर जब बी कॉल करोगे तो इसके ऊपर बी आ जाएगा, फिर लाइन थ्री चलेगी, फिर जब सी कॉल करोगे तो इसके ऊपर सी आ जाएगा, फिर लाइन फाइव चलेगी, अब सी में कुछ चलाने के लिए नहीं बचा तो सी उड़ जाएगा। अब बी में जाके जो नीचे वाली लाइन थी वो चलेगी, लाइन फोर, अब बी खत्म हो गया तो बी स्टैक से उड़ जाएगा। अब ए के अंदर जो बी के नीचे लाइन थी वो चलेगी एल टू। ऐसा ही तो होता है, तो वही कर रहे हैं हम। Recursion के अंदर मैं वापस जाता हूँ, वही कर रहे हैं हम, वही कर रहे हैं हम। देखिएगा, तो मैं मेन से ही दोबारा कराता हूँ, मेन से ही दोबारा कराता हूँ ताकि आप लोग मेरे साथ जुड़े रहें। मित्रों साथ बहुत ज़रूरी है, कोरोना का समय है, ठीक है जी। तो स्कैनर बना था पहली लाइन से, एन यहाँ पर बन गया, लेट से यूज़र ने फाइव डाला, पीडी को कॉल करा, पीडी को कॉल करा तो यहाँ पर मेन ने पीडी को कॉल करा है तो मेन के सर पर print decreasing आ जाएगा जिसमें एन की वैल्यू फाइव पास की गई है, तो ये वाला एन फाइव रिसीव कर गया। पहली लाइन चली, मैंने पहला डॉट लगाया, जिससे क्या हो रहा है, सिसो करा हुआ है, प्रिंट हो गया जी कंसोल पे। दूसरी लाइन चली, मैंने दूसरा डॉट लगाया, इससे क्या हुआ, दोबारा पीडी इन्वोक हो गया, और वैल्यू क्या पास करी है, एन माइनस वन, मतलब चार पास किया है। तो ऊपर वाले का एन जो नया पीडी है उसके पैरामीटर में जो एन आएगा वो नीचे वाले का से कम वैल्यू आएगी, फोर रिसीव करेगा, ठीक है। अभी ऊपर वाला जो पीडी है ये तो स्टार्ट ही हुआ है, इसकी जब पहली लाइन चलेगी तो क्या प्रिंट होगा, फोर। जब इसकी दूसरी लाइन चलेगी, दूसरा डॉट मतलब दूसरी लाइन, तो क्या होगा, फिर से पीडी इन्वोक किया तो अगले पीडी जो एन रिसीव करेगा वो इस एन का माइनस वन रिसीव करेगा, थ्री। जब ऊपर वाली लाइन चलेगी इसमें तो प्रिंट होगा थ्री, जब नीचे वाली लाइन चलेगी इसमें तो क्या होगा, इसका एन माइनस वन पास होगा, कौन रिसीव करेगा, इससे ऊपर एक पीडी एन में टू। उसकी जब ऊपर वाली लाइन चलेगी तो क्या प्रिंट होगा, दो। जब उसकी नीचे वाली लाइन चलेगी तो टू माइनस वन, वन पास हुआ है, ऊपर वाले ने रिसीव किया, पीडी ने रिसीव किया। पहली लाइन चली तो क्या हुआ, वन प्रिंट हुआ। दूसरी लाइन चली तो क्या हुआ भैया, इन्वोक हुआ पीडी एन जीरो। अब लो लेवल थिंकिंग के अंदर ये सोचने के बाद अगर नहीं रोका, Recursion में एक जरूरी चीज होती है जैसे बोलते हैं बेस केस, जो कि आपका पीएमआई में भी था, वो एन इक्वल टू वन के लिए प्रूव करना, वैसा कुछ रोकने वाली चीज। अगर इसे नहीं रोका गया तो अब ये जीरो प्रिंट करेगा, माइनस वन को कॉल करेगा, ये तो कभी रुकेगा ही नहीं। तो हमें रोकना पड़ेगा इसको कि भैया ये कोड ऐसा ना चलते रहे, कुछ एक्स्ट्रा करना होगा कि अगर एन जीरो आ जाए, अगर कभी एन जीरो दिखे तो कुछ ना करें, लौट जाएँ, अन्यथा हाँ जी, तो अब क्या हुआ, एन ज़ीरो आया, एन ज़ीरो आया तो ना लाइन वन चलानी ना लाइन टू चलानी, रिटर्न करना है। रिटर्न करना मतलब वो स्टैक से वाइप आउट हो जाएगा। आप गिरे इससे निचले लेवल में, अब उसमें दोनों लाइनें चल चुकी, ये भी चल चुकी, ये भी चल चुकी, उसके नीचे कुछ है ही नहीं, तो वो भी वाइप आउट हो जाएगा। अब गिरे उससे नीचे वाले में भी, तो उसकी भी लाइन वन और टू दोनों चल चुकी, उसके बाद कुछ है ही नहीं, जिस फंक्शन के बाद कुछ बचता नहीं वो वाइप आउट हो जाता है। उससे नीचे वाले में गिरे, उसमें भी कुछ है नहीं, वाइप आउट हो गया। उससे नीचे वाले में गिरे तो उसमें भी दोनों लाइनें चल चुकी, कुछ है नहीं चलाने के लिए, तो वाइप आउट हो गया। उससे नीचे वाले में गिरे, कुछ है नहीं चलाने के लिए, वाइप आउट हो गया। मेन में पहुंचे, आपका five four three two one print हो चुका है, काम हो गया। ठीक है, लाइए इसे चला कर देखते हैं। हम इसे फाइव पास करते हैं और एक रन लगाते हैं, तो five four three two one बढ़िया सुंदर अति प्रिंट हो रहा है। तो हम सबमिट दबाते हैं और एक्सेप्ट हो जाता है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा ये। तो ये सवाल जो है आपको टॉपिक पहले पढ़ना है, उसके बाद सबमिट करना है। ठीक है, मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.